नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है 19 जनवरी 2021 और यहां पे 20 जनवरी 2021 यानी कि बुधवार के लिए शॉर्ट टर्म कॉल लेके आया हूँ, पोजिशनल कॉल लेकर आया हूँ। ऐसे तो आप जानते हैं कि मैं टेलीग्राम चैनल पे थंबनेल बना के पोस्ट करता हूँ, जिससे आप लोग को ज़्यादा आसानी हो जाता है, टाइम भी नहीं लगता है, आप तुरंत शॉर्ट टर्म कॉल देख लेते हैं। आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। लेकिन कुछ ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं दोस्तों जिस पे जब तक मैं पूरे वीडियो नहीं बना दूँ तब तक मुझे भी अच्छा नहीं लगता है और मज़ा नहीं आता है, इसलिए वैसे स्टॉक्स को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ जिस पे मुझे वीडियो बनाने का मौका मिले और आपको समझाने का भी। क्योंकि थंबनेल बना के पोस्ट करता हूँ तो वहाँ तो सिर्फ बाय लेवल और स्टॉप लॉस और टारगेट लिखे रहते हैं, उसमें रीज़न नहीं लिखा होता है ना, तो वीडियो में मैं रीज़न बताने की कोशिश करता हूँ। तो जो सबसे पहला स्टॉक मैंने आप लोगों के लिए सेलेक्ट किया, बहुत ही छोटे प्राइस का स्टॉक है दोस्तों, और वो स्टॉक देखेंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। बहुत ही छोटे प्राइस का स्टॉक है, उस स्टॉक का नाम है एग्रीटेक। क्या नाम है? एग्रीटेक, ठीक है, एग्रीटेक इंडिया लिमिटेड। ये स्टॉक देखिए मात्र सैंतीस रुपये पचास पैसे के आसपास की क्लोजिंग हुई है इसकी। वॉल्यूम अगर आज देखते हैं तो वॉल्यूम में धीरे, अभी सपाट वॉल्यूम था, लेकिन आज इसने अच्छा वॉल्यूम नीचे में जनरेट किया है, वॉल्यूम ठीक ठाक बढ़ोतरी हो रहा है। लेकिन इस स्टॉक्स में देखिए जब भी ये चलता है ये सर्किट लगाता हुआ मैक्सिमम टाइम चलता है, ठीक है, सर्किट लगाता है। तो आप जान रहे हैं कि स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा लोग बायर आ जाते हैं तभी सर्किट लगता है। इसका मतलब ये स्टॉक ऐसा स्टॉक है जिसमें अक्सर आपको सर्किट लगता हुआ ही नजर आता होगा। अभी आप देखिए इसने क्या किया है रिसेंटली, मैं समझाने की कोशिश करूं, शायद अपने छोटे दिमाग से मैं आपको समझा पाऊं। तो इसने रिसेंटली क्या किया है कि यहां पर का एक रेजिस्टेंस लाइन था एग्रीटेक का, उसको यहां से ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लिया, वहीं रेजिस्टेंस लेके अब यहाँ पे फाइनली इसने ब्रेक किया, ठीक है, जनवरी मंथ में इसने ब्रेक किया। और जनवरी में ब्रेक करने के बाद देखिए क्या राइज किया इसने, बहुत ही ज़बरदस्त राइज किया, 35 से डायरेक्ट 47 तक में पहुंच गया, यानी कि वहां से 12-15 पॉइंट आपको आराम से मिल गए। लेकिन इस स्टॉक्स ने फिर से एक बार मौका देने की कोशिश कर रहा है। स्टॉक क्या कर रहा है, दोबारा से एक मौका देने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। ये स्टॉक नीचे आया और नीचे आने के बाद एक अपना सपोर्ट बेस तैयार कर लेता है, और वो बेस ऐसे ही तैयार नहीं करता, वो पिछले हिस्ट मैं हमेशा कहता हूँ कि स्टॉक्स हमेशा हिस्ट्री रिपीट करता है। आप जब ध्यान से देखेंगे तो इसी लाइन पर मैं एक लाइन ऐसे मैच करा देता हूँ, रख दिया ऐसे लाइन, तो आपको पता चलेगा कि यही स्टॉक्स यहाँ से हमारा रेजिस्टेंस भी लेता था, वहीं से फिर ये गिर जाता था, वहीं से रेजिस्टेंस लेता था और वहीं से गिर जाता था। वही लाइन अब कहीं ना कहीं इसका सपोर्ट बन गया है ना। तो स्टॉक जब ये नीचे आया, ब्रेक ब्रेकआउट करके यहाँ से ऊपर गया, ऊपर करने के बाद नीचे आया, नीचे आने के बाद देखिए यहीं से सपोर्ट लेके फिर बाउंस आ गया और वापस उसी सपोर्ट पे आके खड़ा हो गया और फिर आज वहीं से बाउंस कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि स्टॉक्स ये बताने की हम लोगों को कोशिश कर रहा है कि एक्चुअल 35 रुपीज राउंड नंबर में पकड़ लें तो this is important support zone, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो है ना, अगर हम लोग इसको बाय साइड, ये शॉर्ट टर्म कॉल है, SWING TRADING कॉल है, मैं अगेन बता दूं, तो इसमें हम लोग पोजीशन अगर बनाने की कोशिश करें एग्रीटेक में, बहुत ही छोटे प्राइस का स्टॉक है, तो हम लोग 38 रुपीज़ के ऊपर पोजीशन बनाएंगे। कहाँ बनाएंगे? 38 रुपीज़ के ऊपर। मैं अगेन फिर बता दूं कि टेलीग्राम चैनल पे मैं थंबनेल बना के पोस्ट करता हूं, वो तो है ही, लेकिन वहाँ समझाने का मौका नहीं मिलता है क्योंकि वहाँ पे सिर्फ बाय सेल टारगेट लिखे रहते हैं। और यहाँ पे मैं एक वीडियो बना के पोस्ट कर रहा हूँ इसलिए कि कुछ ऐसे स्टॉक्स होते हैं जिसमें मुझे जब तक वीडियो ना बना दूँ संतुष्टि नहीं हो पाता है। आपको भी समझ में आना चाहिए इस बात को। तो ये देखिए 38 के ऊपर हम लोग एग्रीटेक को पकड़ के चलेंगे, बाय करेंगे और इस कंडीशन में जो एग्रीटेक में स्टॉप लॉस लगाएंगे वो मात्र 3 पॉइंट का लगाएंगे, 35 का स्टॉप लॉस होगा। और एग्रीटेक का जो एक टारगेट होगा निकल के आएगा वो 41 का होगा फर्स्ट टारगेट, दूसरा टारगेट होगा 44 का, 44 रुपए का, और तीसरा टारगेट जो एग्रीटेक का होगा वो 47 के आसपास का होगा। तो ये तीन टारगेट एग्रीटेक में होंगे, एक स्टॉक नहीं है, मैं इसके अलावा और भी स्टॉक दूंगा। तो कितने टारगेट हो गए? पोजीशन कहाँ बनाना है? 38 के ऊपर में बनाना है एग्रीटेक में, और स्टॉप लॉस हम लोग लगाएंगे 35 का, फर्स्ट टारगेट 41, सेकेंड टारगेट डबल फोर यानी 44, और थर्ड टारगेट 47 का होगा। ये पहला स्टॉक है एग्रीटेक का दोस्तों। तो एग्रीटेक के बाद दोस्तों, एग्रीटेक के बाद एक दूसरा स्टॉक भी सेलेक्ट किया मैंने आप लोगों के लिए, उसका भी नाम मैं आगे में लिखूंगा, लेकिन फीडबैक जरूर दीजिएगा। और मेरे अगर SWING TRADING कॉल से, शॉर्ट टर्म कॉल से अपने प्रॉफिट बनाए तो इस स्टॉक का नाम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिखें, कमेंट में ज़रूर लिखें। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें ज़्यादा से ज़्यादा स्विंग SWING TRADING कॉल प्राप्त करने के लिए, साथ ही लाइव मार्केट में भी कॉल प्राप्त करने के लिए। दूसरा स्टॉक का नाम है जोटा हेल्थ केयर। देखिए दूसरा स्टॉक कौन है? जोटा हेल्थ केयर। अब जोटा हेल्थ केयर ये भी ज़्यादा बड़ा प्राइस का तो स्टॉक नहीं है, ये मात्र 170 प्राइस का, 170 रुपये का स्टॉक है, है ना। लेकिन जोटा केयर में भी क्या है, अभी तो आप जान रहे कि हेल्थ में ही ज़्यादातर बाइंग आई है, फार्मा सेक्टर में बाइंग है, तो ये उसी सेक्टर से रिलेटेड स्टॉक है जोटा हेल्थ केयर। आपको जो भी मूविंग एवरेज लगाना है वो सारे मूविंग एवरेज आप लगा के चेक कर लें। टेक्निकली मुझे ये स्टॉक्स बहुत ही बेहतरीन लग रहा है, चूँकि चार्ट भी इसके बहुत ही बेहतरीन बन रहे हैं। अब ब्रेकआउट पे ब्रेकआउट किया जा रहा है। ये स्टॉक एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, यहाँ पर से उस स्टॉक को इसने यहाँ पे फाइनली ब्रेक किया। स्टॉक ने उस रेजिस्टेंस को फाइनली बहुत ही अच्छे तरीके से ब्रेक करके ऊपर गया, वापस उसके नीचे आ चुका है। तो ये जब नीचे आके ऑब्जर्व हो, खत्म हो गया, माने एग्जॉस्ट सारा का सारा सेलिंग खत्म हो गया यहाँ पर। अब यहाँ से फिर क्या हुआ, नीचे आया स्टॉक, लेकिन यहाँ से एक फ्रेश बाइंग आ गई। क्या आया? फ्रेश बाइंग इस स्टॉक्स में देखने को मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो इसी वजह से जोटा हेल्थ केयर को एक रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर सस्टेन कर रहा है, साथ ही फ्रेश बाइंग आ रही है और साथ ही नीचे में वॉल्यूम भी डेवलप हो रहा है। बाकी मूविंग एवरेजेस वगैरह जो भी इंडिकेटर आपको लगाना आप लगा के चेक कर सकते हैं। ऐसे मैं लगा देता हूँ कुछ इंडिकेटर ताकि आप लोग को संतुष्टि हो जाए।
ई एम ए लगा
दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। इसमें मैं लाइव में कुछ कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ और आप जाके जाके ज्वाइन होकर देख सकते हैं कि वहाँ पे मेरा कॉल्स का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। तो यहाँ पे मैंने तीन तरीका बताया ज्वाइन होने का टेलीग्राम चैनल पे। पहला प्रोसेस है दोस्तों कि आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हैं। दूसरा प्रोसेस है दोस्तों कि आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल कीजिए, उसके बाद उसे ओपन करिए। ओपन करने के बाद RKTRADING BGP को सर्च कीजिए अपने टेलीग्राम ऐप में, तो वहाँ पे मेरा चैनल मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। तीसरा प्रोसेस है दोस्तों कि आप मुझसे मेरे WhatsApp नंबर पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मांग सकते हैं। मैंने यहाँ पे WhatsApp नंबर दे दिया है और यही मेरा कॉल का भी नंबर है, तो आप यहाँ भी मुझसे अपना व्हाट्सअप पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मांग सकते हैं। तो ज़रूर वहाँ पर ज्वाइन होइए, वहाँ लाइव में मैं कुछ कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ वहाँ पर भी।
हैं। जैसे देखिए अगर ये में लगा देते हैं तो ये है नाइन डे का मूविंग एवरेजेस, इसके इसके ऊपर मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड कर देता हूँ तो पता चलेगा। हाँ, नाइन डे का जो क्लोजिंग आ रहा है वो आ रहा है वन सिक्सटी सिक्स का, इसके ऊपर स्टॉक क्लोज कर रहा है वन सेवेंटी नाइन के बाद अगर आप लोग चेंज भी करना चाहें तो कोई भी चेंज कर लीजिए। ट्वेंटी सिक्स डे का लगाते हैं तो उसके ऊपर भी स्टॉक नज़र आ रहा है, फिफ्टी वगैरह भी लगाएंगे, सारे स्टॉक मूविंग एवरेज के ऊपर नज़र आएगा। देखिए उसके ऊपर नज़र आ रहा है। हंड्रेड लगाते हैं, हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज तो स्टॉक उसके ऊपर नज़र आएगा। टू हंड्रेड लगाते हैं तो स्टॉक उसके ऊपर, उसके भी ऊपर नज़र आएगा। तो सारे मूविंग एवरेज के ऊपर तो स्टॉक क्लोज कर रहा है, ये तो आपने देखा ही। अगर M A C D R S I की बात करें तो वो भी आप लोग चेक कर लीजिए। एम ए सी डी अभी डाउनफॉल में है, तो इसलिए मैंने आपको क्या कहा कि इस जगह पे बाइंग तो लेना ही नहीं लेना है, क्योंकि अभी लेवल मैं बताऊंगा, वो लेवल जब आएगा तो ऑटोमेटिक वो सही होगा। आर एस आई ब्रेकआउट करने की तैयारी कर रहा है, अप साइड में जाने की कोशिश कर रहा है। एक एम ए सी डी को लेके लोचा है, अगर वो लेवल आ जाता है जो लेवल लिख रहा हूँ आपके सामने, तो ज़रूर यहाँ पे एम ए सी डी भी सही हो जाएगा। बाकी आप अपनी भी रिसर्च जरूर कर लें। हम लोग पोजीशन बनाएंगे एक सौ पचहत्तर रुपये के ऊपर, बाय अबव वन सेवेंटी फाइव। एक सौ पचहत्तर रुपये के ऊपर जोटा हेल्थ केयर में पोजीशन लेंगे और स्टॉप लॉस लगाएंगे वन सिक्सटी, एक सौ साठ रुपये का। और पहला टारगेट जो जोटा में होगा वो वन नाइन्टी होगा, एक सौ नब्बे रुपये का। सेकेंड टारगेट टू हंड्रेड फाइव, दो सौ पाँच रुपये का। और थर्ड टारगेट होगा टू ट्वेंटी, दो सौ बीस रुपये का। ये दूसरा स्टॉक है जोटा हेल्थ केयर। पहला एग्रीटेक दिया, एग्रीटेक इंडिया, दूसरा जोटा हेल्थ केयर। तीसरा स्टॉक जो है ना दोस्तों वो बेहतरीन है, अपने सेक्टर का लीडर मान लीजिए उसको, वैसा स्टॉक्स मैंने सेलेक्ट किया तीसरा स्टॉक। तो चलिए अब हम तीसरा स्टॉक्स को भी देखते हैं कि तीसरा स्टॉक कौन है। तीसरा स्टॉक जैसे ही नाम लिखूंगा आप कहेंगे अरे इतना बड़ा स्टॉक। जी हाँ दोस्तों, इतना बड़ा स्टॉक कोफोर्ज लिमिटेड, जिसका नाम कि एन आई टी टेक था। ये स्टॉक मुझे बहुत पसंद आ रहा है अभी।
दोनों ही साइड में पसंद आ रहा है। इसको पसंद करने का रीज़न मैं अगेन बता दूं, दोनों ही साइड में पसंद आ रहा है, यानी बाय साइड में भी पसंद आ रहा है और सेल साइड में भी पसंद आ रहा है ये स्टॉक। आप देखेंगे इस स्टॉक को जब यहाँ पे मैंने रिकमेंड किया था बारह सौ के आसपास में, वही मई, अप्रैल मई में, तो वहाँ से इसने ज़बरदस्त मूवमेंट किया। इसका तो कोई मतलब तोड़ ही नहीं है, है ना। यहाँ से आप देखिए क्या ज़बरदस्त मूवमेंट आया इस स्टॉक में, गजब चला गया। मुझे याद है मैं बार बार तेरह सौ पच्चीस, तेरह सौ पच्चीस एक लेवल बोलता था कि भाई तेरह सौ पच्चीस के ऊपर बाय करो, तेरह सौ पच्चीस के ऊपर बाय करो। ये देखिए अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ तक चला गया। लेकिन यही नहीं, अगर आप ध्यान से देखें तो इस स्टॉक ने बिल्कुल एक रॉकेट वाला जो ट्रेंड होता है उस ट्रेंड को फॉलो किया। अगर आप यहाँ से लेते हैं तो बिल्कुल यहाँ तक बिल्कुल एकदम सीधा चार्ट बना के अपसाइड में गया। मैं अभी रीज़न बता रहा हूँ इसको लेने का। उसके बाद ये स्टॉक क्या हुआ, वो यहाँ से गिर गया, ठीक है, डाउन चलाया। डाउन आने के बाद स्टॉक ने अब देखिए क्या किया, वापस ऊपर चला गया। और ऊपर जाने के बाद अब ध्यान से सुनिए दोस्तों, ऊपर जाने के बाद फिर से गिरा, ठीक है। अब ऊपर जाने के बाद तो गिर गया, लेकिन ऐसे ही नहीं गिरा, इस बंदे ने कमाल का चीज़ बनाया। अगर आप ध्यान से देखें तो आप देखेंगे कि ये देखिए, अब आपको समझ में आ रहा होगा मेरा सिलेक्शन का रीज़न। देखिए सारे CHART PATTERN, मेरे तो चार्ट ही काम होते हैं, मेरा तो सारा काम चार्ट होता है। इसके पास देखिए पहले क्या था कि स्पेस बहुत छोटा था, इस पैटर्न में देखिए ये जो है स्पेस बहुत छोटा था, इसके नीचे अंदर में वो ट्रेड किया तो स्पेस बड़ा बनाया। अब ये उस स्पेस को इस पैटर्न के अपर एंड में वो टच, टच कर दिया कोफोर्ज ने, और अपर के बाद पहले फिर समझिए यहाँ लोअर को टच किया तो अपर चला गया, ठीक है। वहाँ से टच करने के बाद एक बार फिर ये लोअर टच करता है तो फिर इस बार बड़ा अपर बनाता है, ध्यान से देखिए। और इस बार वापस वहाँ से टच करके नीचे आया। अब इसके बाद अगर देखिए यहाँ से आपको संपन्न समझ में आ गया ये बातें कि यहाँ से ऊपर, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, और फिर ये नीचे आ गया। तो अब यहाँ से कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा ना, तो ऊपर जाएगा तो आप समझ रहे हैं कितना बड़ा टारगेट हमें मिलेगा कोफोर्ज में। अगर इस पैटर्न को रिपीट करता है, बाय साइड में जाता है, मैं दोनों साइड के लेवल दूंगा, बाय के भी दूंगा और सेल के भी दूंगा, चूंकि जिस जगह पे ये खड़ा है वहां से वो तेज गिरावट भी दिखा सकता है, डाउन में भी जा सकता है और अप में भी जा सकता है। तो अगर ये यहाँ से बाउंस करता है तो एक शॉर्ट टर्म कॉल बहुत ही बेहतरीन बनेगा बाय साइड में। छब्बीस सौ के ऊपर हम बाय करेंगे। कोफोर्ज को कितने के ऊपर बाय करेंगे, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, छब्बीस सौ के ऊपर बाय करेंगे। और स्टॉप लॉस कितने का लगाएंगे, सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, पच्चीस सौ रुपए का स्टॉप लॉस लगाएंगे। और टारगेट कितने का लेके चलेंगे, टारगेट बड़ा टारगेट होगा दोस्तों, टू एट डबल जीरो, अट्ठाईस सौ रुपये का फर्स्ट टारगेट, और सेकंड टारगेट टू नाइन डबल जीरो, उनतीस सौ रुपये का। ये पहला टारगेट होगा और ये सेकंड टारगेट होगा, लेकिन लेना है छब्बीस सौ के ऊपर में हमें लेके चलना है। लेकिन अगर ये नीचे ब्रेक करता है, क्योंकि जिस तरह का पैटर्न बना हो सकता है यहाँ से टकरा के ये ऐसे गिर जाए, नीचे साइड में चला है, ऐसा भी तो हो सकता है। आप कहेंगे हाँ हो सकता है। तो हम सेल साइड में भी व्यू रखेंगे अपना कि अगर वो गिरता है नीचे तो हम सेल भी कर सकते हैं और सेल में भी पोजीशन बना के चल सकते हैं, क्योंकि ये फ्यूचर का ऑलरेडी स्टॉक है।
कोफोर्ज का। तो हम सेल का लेवल भी लिख देते हैं दोस्तों। मैं यहाँ पे सेल का लेवल लिखता हूँ कि अगर ये ऊपर नहीं जाता है और नीचे ब्रेक करता है 2450 को तो हम सेल करेंगे। सेल बिलो 2450, कितना के नीचे, 2450 के नीचे सेल करेंगे। और स्टॉप लॉस सेल साइड का जो हमारा होगा इस कंडीशन में 2550, 2550 यानी 2550, 100 पॉइंट का इधर भी, इधर भी 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस है, बाय साइड में भी, सेल साइड में भी 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। और सेल का जो टारगेट होंगे वो तीन टारगेट होगा। फर्स्ट टारगेट 2350, 2350 रुपये का, सेकेंड टारगेट 2300, 2300 रुपये का, और थर्ड टारगेट जो होगा दोस्तों वो 2250, 2250, 2250 का होगा। तो ये तीन स्टॉक है जिसको मैंने आप लोगों को शॉर्ट टर्म कॉल में दिया, एग्रीटेक, जोटा हेल्थ केयर और कोफोर्ज। इस तीनों स्टॉक्स में देखिए बेहतरीन CHART PTN है और बेहतरीन मूवमेंट डेवलप होता हुआ दिखाई दे रहा है। खासकर कोफोर्ज का तो CHART PTN बहुत ही बेहतरीन है, अगर यहाँ से बाउंस करता है तो एक अच्छा रिजल्ट आपको दिखा सकता है। तो ये तीन स्टॉक्स पे व्यू जरूर दीजिएगा और short term call, swing trading call और ज़्यादा पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे मैं थंबनेल बना के पोस्ट करता रहता हूँ। तो दोस्तों अब मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन आपका फीडबैक का इंतजार रहेगा कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।